नमस्कार आप देखना सुरू कर चुके हैं मुजफ़फर पुर नियोज प्रिंस राज नाम है वारा आज की प्रमुक खबरों पे एक नज़र यपूर धान च्छेत्र में शनिवार साम च्छात्रा को निर्मम तरीके से जिंदा जलाए जाने वाले मामले में 95 प्रतिशत जली जात्रा को बेहतर इलाज के लिए शुविधाओं से लेस एंबुलेंस के द्वारा पटना के अपोलो हस्पिटल में रेफर कर दिया गिए काटी दनच्छेत्र के हाउसिंग कॉलें निवासी बच्चे की कथिद दुसकर्म के बाद दिर्मम हत्या को लेकर प्रधान मंतरी नरंद्रमोदी और ग्रीम मंतरी का दूद सिर्गिया विशेग वही बिल का विरोध करने वाले राहुल गांधी वह वैशी का जलाया पूस्ट अब खबरे में सार्ट से अहियापूर धाना च्छेत्र में शानिवार साम जात्रा को निर्मम तरीके से जिंद मंगलवार शाम शात्रा को जिंदा जला देने मामले में 95 फीसत जल जुकी पिरता को बेहतर इलाज हेतु मंगलवार डॉक्टरों की टीम की निवरानी में जीवन रक्षक उपकरनों से लैस एम्बुलेंस से पटना की अपूलो अस्पताल भेजा जा रहा है मामला मेडिया म में आने के बाद सुमवर्दो पहर रेंज आईजी गनेश कुमार जिला धिकारी आलो कुरंजन घोष एससपी जैंद कांत पुलीस उपादियक्षक नगर राम नरेश पासवान समेत कई अरा धिकारी सकेम सीच पहुँच कर पिरता से मुलकात की और प्रबंधन से इलाज की व्यवस्था कुली का जानकारी हांसल की इस मामले में पुलीस किसी भी इस्तर पर धील बरतना नहीं चाह रही मामले में मुख आरोपित राजा राई की गरफतारी के बाद मौके पर ही रेंज आईजी गनेश कुमार के सस्पी को विशेज जाच दल गठित कर मामले की जाच सब्सक्राइब कर दिया है उसके साथ साथ होगा उसके अनुसार अगर किसी के दूशी होंगे तो पर कारवाई होगा लड़की कुछ बोली है सर के पुलिस इस मामले को ले करके पूरी तरीके से सीरियस है और हम लोगों ने मैटर के लिए एक SIT का भी गठन किया गया है जो कि DSP टाउन के नेतरत में होंगे इसके बाद में इसके सीधी मॉनेटरिंग सिटी एसपी और मेदवारा की जाएगी और IG सर इसकी मॉनेटरिंग कर रहा है इसके अलावा जो है इसको लेडी ऑफिसर को इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बनाये गया है बाकी आगे जैसा होगा जो भी जो भी लकुनाज है जहां जहां पर अगर किसी तरह के फुलिस को सूचना नहीं दी गई है या फिर हॉस्पिटल वाले ने सूचना नहीं दी गई है इस मैटर पे भी हम लोग आगे इस मैटर के अलावा इन्वेस्टिकेशन के अलावा भी जो वो मैटर से उसके उपर भी इंक्वारी कर ली जाएंगे और नाजू की स्थिति में आई है वो एक दिन किसी प्राइवेट मेर्सी होम में थी एक दिन वहां इदा चला कल साम में यहां ही हो डॉक्टरों का प्रियास चल रहा है यो उसको अच्छा सा अच्छा अच्छा अंग्लोग ट्रिट्मेंट कर सके अभी उनका बेरी सेक्षान अच्छा आगे 70% चल चुक्ति नाइटी पर्सेंट के लाव बागा तो तो समाजीग प्रपेच्छ है जहां देखने क्या सब्ता है हम लोग अपने ट्रीट्मेंट पर संपर भीरे हुए हैं उमीद करते हैं जो कोसिस जारी है तो क्रें हम लोग जो ठीक हो बच्ची करी है लेकिन पहले सुधर तो जाए थोड़ा सा तो इस्टेबुल हो जाए काटी थाना चेत्र के हाउसिंग कॉलिनी निवासी बच्ची की कथे दुसकर्म के बाद निर्म महत्या को लेकर उनके परिजनों ने जनादिकार पार्टी प्रमकवा पुर्वसांसत पपुयादम से बलाक सुष्टा पर मध्यपूरा के पुर्वसांसत वर्जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो राजेश रंजन उर्फ पपुयादम रवी बार देजर रात पिडित परिवार से मिले और हर संभध मदद का आस्वाशन दिया इस दौरान पपुयादम बच्ची के माता-पिता और का रवया भी दुर्भागयपूर्ण है उन्होंने कहा कि बिहार में बेटियां सुरक्षित नहीं हैं सरकार बेटियों की सुरक्षा कर पाने में नाकाम साबित हो रही है समस्तिपूर कैमूर मोहनिया बकसर दर्भंगा मज़फरपूर समेथ कई प्रान के सभी हिस्सों से ग काश करके कटाल का बेचते हैं कटाल का 30 सुबह में बच्ची बेची आवर आए हम उनको घर फोल करके गुगट तिन-तिन साल कर लेका है उसको देख भाल कर रही थी आप बच्ची हम फिर चलें कटाल पता काटने के लिए बार एक वजे करीम में हमने आए तो सुने के घर प की सूरू कर दिया, खोईते खोईते खोईते, और दिखते हैं कि बच्ची अए नको की खूला जाइगा, उसके बाद हम क्या है कि रात हो गया तो हमारा बीबी बड़े लड़की जो साधी में गई थी पर आई जब आई तो लोग मिलकर के खोजी दस बजे रात तक पुरा हाउसिंग गोट का लोग इस सब जवार का लोग जानता है कि इतना दोगा है उसके बाद जब सुबह हुआ रात भरोग लिलाकर हम लोग गएं सुबह हुआ तो हमने गएं जाकर के टेंपू किये का पास एक आदमी हमसे बॉला एक लास्थ 2.00 फाला जब अब वोरा में कशी हुए लड़की का लास्थ मिला हुआ हुआ है तो पुलिस उठा ले गई तव है हुआ को थाना है अहिया पुर्थाना में जब गया है तो हम सोचे कि हम तो इधर दर भटग लें क्या जरुत है प्लेशार थाना में रिपोर्ट देखाएं वहां गए जाकर के बोले तब बोला कि तुम परल काहे में आया अरे सार हम अकलेग हैं इसलिए भूमे हैं आया इसमे राया है तो देखिए कि हमारा लड़की है कि दूसरे के लड़की है व अच्छा आज पॉप यादब जी यहां पर आये हैं क्या लगता है क्या नयाए की क्या उम्मीद है अब नयाए करेंगा नयाए चाहिए हमको और हमारा मतलब से कि जैसे कि इसका दुस्परम हुआ है हमारा दुसरे का सामने तुम किसी को बताओ हमने बोले के नहीं देखे हैं और नहीं जानके सबसे पहले तो प्रसासन को यह सोचना चाहिए कि जो जिनके दोनों पैर दोनों हाथ बांदे हुए हो मुह में रूई ठुसा हुआ हो शरीद बिभत्स हो नोच खसोट हो और उसके बाद उसकी हत्ता कर दी जाती हो चौवीस घंटे तक इस हासन के सभी समाज के लोग खोशते रहें और बाद में जिस हालात में मिले हैं उससे साब जाहिर होता है कि एक मासुम बच्चे की इस तरह की हत्या किसी परस्थिती और कारण से की गई अब जब पर बच्ची इतनी असुरक्षित में मासुम बच्ची के साथ इस तरह का लगातार चैसे मजब्पर पुर हो नौध हो चैए आजमगर्ण हो चैए इद्राबाद हो चैए बिहार का कई घटना समच्थिपूर बक्सधर महनियां दर्भंगा ये लगातार जिस तरह के से घटना घट रही है और नेत्रत जिस त परिजन को मिले और सही रिपोर्ट मिले साथ साथ कर डीजी पी सबस्क्राइब करेंगे कि आप इसकी इंक्वाइडी साइटी पटना से कड़ा दिया जाए थाकि हमारे बच्ची के मारने वाले इतने बुरे विभश तरीके से घटना करके मारने वाले जो जो भी जुश संख् अब बच लोग है उसको करी से करी सजा दी जा इस पर हम जोरत होगी तो लडाई भी लड़ेंगे आंधोलन भी करेंगे हमारे प्लास्टे कास्त समय के हमारे नीता पर वेजी नी है हमारे अध्यक्त से यहां है सभी लोग मौजूद है और इस पर हम गंभिरता से नागरिकत वहीं बिल का विरोध करने वाले राहूल गांधी वह वैसी का पुस्चल जाया लोक सभा में नागरिकता संसोधन बिल पास होने पर पटना के कारगिल चौक पर लोचपा द्वारा प्रधान मंत्री नरीन मोधी एवं ग्रीह मंत्री अमित शाह के तस्वीरों पर दूद से क कर दिया लिया है वास हो गया है देश के युष्वी पटकान मंत्री प्री मंत्री रुजन सक्थी पार्टी के राश्टी अजर्टी के चैप्टल देश को इस देश में रहना होगा वन्ने मात्रम और भारत मता की चैकारा लगा नहीं होगा अन्याता राहूल गांधी और वैसी दोनों के दोनों पाकिस्तान चले जाए इस देश में रहते हैं जिस ठाली में खाते उसे को छेट कर रहे हैं उनको यहां रहने का कोई जरुवत नहीं है राहूल गांधी पुरे देश से अभी लंब मापी मांगे अन्याता हुआ पाकि अन्यातानी पटना के सरकों पर नर्सी बिल का विरोध किया और नर्सी बिल की प्रतियां जलाई कनहया कुमार के इस प्रदर्शन में भिहार के कॉंग्रस नेता शकील एहमद बीस साथ रहे साथ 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 पीपियाई के कई नेता और कॉंग्रस के कई नेता भी मौजूद इंकम टेक्स गोलंबर पर कॉंग्रस नेता और CPI नेताओं ने मिलकर NRC बिल का विरोध किया और उसकी प्रती को जलाया का देश गांधी जी की डेड़ सो भी जैनती मना रहा है और गांधी कहते हैं कि इश्वर अल्ला तेरो नम उस इश्वर अल्ला को बाटने की ये कोशिश है मैं समझता हूं कि सावरकर के मानने वाले लोगों ने आज जिन्ना के सपने को पूरा किया है जब देश का साथ बिश्मिल चंदर शेखर आजाद बगत सिंग और असफाग उल्ला खान को मानने वाले लोग हैं उनकी ये समझदारी है कि यह सामपरदाइक बिल इसलिए लाया जा रहा है ताकि देश की जंता को उनके विन्यादी सवालों से गुमराह किया जा सके जब अर्थवस्थ को ले करके आई है और इस बिनास के एजंडे के खिलाफ पूरे देश के लोग सामने आ रहे हैं क्योंकि एक धर्म का सवाल नहीं है ये देश का सवाल है और हमारा देश इस देश के भीतर किसी भी इंसान को पहचान के आधार पर उसके साथ कोई भेद्वा हो इसकी इजाज देश ब्यापी आंदोलन हो रहा है और बिहार जो जेपी की धर्ती है जो सामपरदाईक एकता की बात करते हैं उस धर्ती से भी आंदोलन का आगाज हो चुका है आज हम लोग बिल की पटी जलाए हैं आगामी 16 तारीक को पुर्निया में इसके खिलाफ एक बड़ा जन सभा ह होने जा रहा है और आगे पतना में भी हम लोग यह और हम नागरिकता readiness कर plays इए आज आपJean बोठ चन सकते हैं अपका बश्मिल देने का अधिकार झिन सकते हैं आज किसी और के साथ हो सकता है कल हमारे साथ यह acknowledging के सकता है देश की बचाने की लड़ाई है और जिस तरीके से असफाक और विश्मिल रामपरसाद विश्मिल की दोस्ती को तोरने की कोशिश कर रही की जा रही है इसामित्साह और मुदी के जूरी के द्वारा जिस तरीके से संभिधान की अब धारना को मरोडा जा रहा है मैं सम पूरे देश में विरोज जारी है नौर्थ इसके साथों एस्टेट में तो बंदी खायम हो चुकी है पूरे देश में इस पिल के खिलाब जो कल विदहायक पास किया है और यह आसम वैदानिक है इसको कोट में भी चालेंज करेंगे और सबसे बड़ी अदालत जो जनता की पाइस बना है यह भी जो लाने जा रहा है जिसको राश्वा में यह लेके जाएंगे वो भी जनता की और हिंदुस्तानियों के तक्लीफों का पाइस बनेगा यह संविधान के स्प्रिट के खिलाफ है इसलिए हम लोग जनता के बीच में जाकर के हर जगह इसका परतिकार कर हम को छोरकर उपेनर कुस्वा की पार्टी कित्थी जोईन जीतनराम मांजे के हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा छोड उपेंद्र कुश्वाहा की रालो सपा का दामन थामा था इससे पहले विशन पटिल जडियों में रहते बिहार सरकार में मंत्री भी रहे थे पटना इसित राजल कारियाले में रास्ट्री परिशद की बैठक की गई जिसमें राजद के तमाम बरे चेहरे शामिल हुए रास्ट्री अध्यक्ष के दोर पे लालो प्रसाद के नाम की की गई आपचारी घोषना राजद रास्ट्री परिशद की बैठक शुरू हो चुकी है जिसमें तिजैसुवी यादव तीच परताव यादव शरद यादव रगवन्स परशाद सहीत तमाम नेता मंच पर मौदूद है लालु परशाद के रास्ट्री अध्यक्ष के रूप में निरवाजन की हुई प्रदेश कारियाले में शहयोग कारिक्रम में हिसाले ने पहुंच जथे बीजेपी के परदेश कारियाले में सहयोग कारिक्रम के तहट आज सुबे के केंद स्वास अभियंत्रण विभाग के मंत्री विनोद नरायन जहा ने कारिकरताओ और पार्टी पदाती कारियो से मुलकात की इस कारिक्रम के तहट विनोद नरायन जहा ने कारिकरताओ से मुल दरसल आजादी के बाद जो जखम पड़ा था उस पर एक मरहम है यह सच है कि जो पाकिस्तान बनने के बाद जो अलप संख्यक बहां चले गए प्रतारित महसूस कर रहे हैं इसलिए यह विधियक उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ी बड़ा निर्ने है जो पाकिस्तान बं जो भी सरनार्थी बनकर भारत बाएंगे उन्हें उनका सम्मान दिया जाएगा उन्हें उनको नागरिक्ता दिया जाएगा दरसल यह हमने अपने चुनाब घोसना पत्र में भी हमने लोगसवा चुनाब के समय में लिखा था इस दिशा में अपने घोसना पत्र में किये वा पूरा करने की दिशा में जो लगातार निर्ने हो रहे हैं उस निर्ने की करी में कल का निर्ने नाग्रिक्ता स्वागत करते हैं। किसी को काम हो या कोई समस्या हो इसके निदान का प्रियास किया जाता है। संजय जैसवाल जी के निदेश पर आज से हमने ये काम शुरू किया है। ये प्रत्यक दिन चलेगा सहयोग के नाम से यहार से जो भी लोग जन समस्या जुरू रहे यहां आएंगे हम उनके निदान का प्रयास करेंगे। जल जीवन हरियाली एक बहुत ही महतोपूर्ण कारिक्रम विहार सरकार ने प्रारम क्या है। प्रकिर्द परियावरन और प्रित्वी को बचाने के लिए ये जल जीवन हरियाली कारिक्रम का भविशी के लिए ये बहुत पूर्ण कारिक्रम है। जलवाई परिवर्तन के कारण दुनिया में कठनाई महसूस की जा रही है और इसकी सुरुवात बिहार में की है। इसके ग्यारह आयाम हैं विभिन विभागों को इसको दिये गए हैं हमारे जितने जल स्रोत हैं उसको पुनर जिवित किया जाएगा जो भी उनका इंक्रोच्मेंट हुआ है उनसे हटा कर उनको ठीक किया जाएगा साथ साथ बरे पैमाने पर बरसा जल बरसा आप से हमें जल प्राप्त होता है वो नदियों के माध्यम से फिर समुद्र में चला जाता है हम इसको रोकेंगे और बरसा जल को धर्ती के नीचे पहुँचाने के लिए भूगर्ब जल की अस्तर को बढ़ाने के काम होगा इसके बिजली जलाते हैं वो बिजली तो जलाएं ही साथ साथ बिजली का उत्पाधन भी करें इसके प्रयास हो रहे हैं कि सभी लोग अपने अपने खाली छटों पर बिजली तो उत्पाधन सौरूरजा को उत्पाधन करेंगे ये तो उनके लिए जो उपयोगी होगा उत्ता उपय करेंगे और अत्रिक्त बिजली हम उसको क्राय भी करेंगे तो यह जल्द जीवन हर्याली एक बहुत ही महत्वा कांची कारे करें करें है जिसमें 24,500 क्रोड रुपे खर्च कीरने की जोजना है और इसके दूरगामी असर होंगे और भारत सईथ दुनिया के लिए एक बड़ा अनुकरनी ये प्रियास होगा आज की खबरों में बस इतना ही मुझे अमारी पुरी निउस टीम के साथ दीजे इजाज़त नवसकार इस न्यूस के सफ्रायों चक है जिया अभीनफ प्रोड़क्ट्स, प्लाटिनम अगरबत्ती, बाबा लेटी बंडार, इस्लामपो रोड मजफरपूर, चंदरान आएस एकडमी, मेकिंग यूर करियर शाइन, हल्दी राम, खुचियावाला, चॉजस ओफ इंडिया, लेडी इन स्पिरिट, इंटरनाशनल इन, स्टैंडर्ड्स, वैशाले इस्चुट अफ बिसनस एंड, रूरल मैनेज्मेंट, इंस्टिश्चिशनल एडिया, नारायनपूर अनन्त रोड मुझफरपूर, वी ल्चीजी, गोला रोड मुझफरपूर, हर घर की पसंद, ग्रीन लेटिस कबरों के लिए देखते रहेए M.U.Z.News और ताजा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूदे